Hello guys, welcome to study with you channel. आज मैं आपको इस वीडियो में adoption से रिलेटेड लीगल क्वेश्चन बताने वाला हूँ जो हर एक व्यक्ति को पता होना चाहिए। तो adoption that means गोद लेना, जो एक बच्चे को गोद एडप्ट करते हैं, उससे रिलेटेड आपको मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूँ कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपको भी पता होना चाहिए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और जानते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक study with me सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन आइकन पर क्लिक कर लीजिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हमारे पास कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है adoption से रिलेटेड जो आपको भी पता होना चाहिए। Adoption का मीनिंग होता है गोद लेना। It means adoption का जो हिंदी होता है वो गोद लेना होता है, किसी बच्चे को गोद लेना। तो हमारे पास यहाँ क्वेश्चन है, क्या कोई भी हिन्दु पुरुष या महिला जो है, it means अगर कोई भी हिंदू महिला या पुरुष हो, वो बच्चे को गोद लेने का उनके पास अधिकार है या फिर नहीं है। अगर है तो क्या कंडीशन है उसमें, इस चीज़ को हम डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में। और सेकेंड है, क्या कोई भी हिंदू बच्चे को गोद दे सकते हैं? That means अगर कोई हिंदू महिला या पुरुष है या फिर कोई भी हिंदू है तो क्या वो बच्चे को गोद में दे सकते हैं किसी और को? तो उस चीज़ को भी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो पहला जो हमारे पास क्वेश्चन है, क्या कोई भी हिंदू या हिंदू पुरुष या महिला को बच्चा गोद लेने का अधिकार है? तो इसमें जो है कि जितने भी हिंदू पुरुष हैं, यह स्पेशल जो है हिंदू के लिए ही है, तो हिंदू पुरुष या महिला ही बच्चे को गोद ले सकते हैं। तो इसमें है कि हाँ, जितने भी पुरुष या फिर महिला हैं वो गोद बच्चे को ले सकते हैं। अगर उनके पास अगर कोई भी महिला या फिर पुरुष है तो उनके जो कैपेसिटी है उनके पास सक्षम होना चाहिए कि वो कोई भी बच्चे को गोद ले सकते हैं। पुरुष की अगर बात करें तो वो पुरुष में एक सक्षम होना चाहिए, साउंड माइंड होना चाहिए कि वो एक बच्चे को गोद ले रहे हैं। साथ में जितने भी पुरुष हैं वो एक 18 इयर्स that means minor नहीं होना चाहिए। माइनर्स मतलब होता है कि वो 18 वर्ष से कम उनका एज, पुरुष की जो एज हो वो 18 वर्ष से कम ना हो। तो इस चीज़ को ध्यान में रखना है। और जितने भी पुरुष हो, अगर वो मैरिड है या फिर अनमेरिड है, वो सारे पुरुष, हिंदू पुरुष जो है वो बच्चे को गोद ले सकते हैं। या फिर बेटा हो या फिर लड़का या फिर गर्ल्स हो या बॉयज़, बेटा हो या फिर बेटी, कोई इसे डिपेंड नहीं करता है वो मैरिड हो या फिर अनमेरिड, वो एलिजिबल हैं कि वो कोई भी बच्चे को adoption में ले सकते हैं।
इसी तरीके से जितनी भी महिला हैं उन्हें भी एक साउंड माइंड होना चाहिए, that means उनके समझ में आना चाहिए कि वो क्या कार्य कर रही हैं। साथ में वो माइनर नहीं होना चाहिए। जितनी भी महिला हैं जो गोद लेना चाहती हैं वो एट्टीन प्लस उनका एज हो, अगर उनसे नीचे हैं तो उनके पास लीगल राइट नहीं है कि वो कोई भी बच्चे को एडप्ट ले सकती हैं। साथ में अगर महिला मैरिड हो तो भी एडप्ट ले सकती है, अगर अनमेरिड है तो भी adoption में कोई भी बच्चे को ले सकती है। अगर महिला या फिर पुरुष मैरिड है तो एक दूसरे का कंसेंट, that means अच्छा दूसरे का कंसेंट लेने पे ही adoption में कोई भी बच्चे को ले सकते हैं। अगर पुरुष है तो उनको वाइफ का कंसेंट लेना है, और अगर कोई भी महिला जो मैरिड है तो उनको अपने हस्बैंड का कंसेंट लेकर ही adoption में बच्चे को ले सकते हैं। तो ये कुछ जो पॉइंट थे हिंदू पुरुष और महिला से रिलेटेड जो बच्चे को गोद लेने के लिए बहुत ही ज़रूरी होता है और ये हर एक व्यक्ति को पता भी होना चाहिए। इसमें जो है कि कोई भी जो हिंदू बच्चे, that means कोई भी हिंदू जो है वो बच्चे को गोद में दे सकते हैं या फिर नहीं, तो इसमें जो बात होती है। और साथ में जितने भी हिंदू हैं वो गोद, गोद में किसी बच्चे को दे भी सकते हैं। That means अगर कोई भी महिला या फिर हिंदू पुरुष है तो वो ब-, किसी भी बच्चे को, that means वो अगर आप उस बच्चे को जो है वो गोद में दे सकते हैं, लेकिन यहाँ पे कुछ कंडीशन है। That means बच्चे को वही गार्जियन, that means वही गार्जियन या पेरेंट्स दे सकते हैं। That means father, mother और guardian of child, that means ये तीन पर्सन ही कोई भी बच्चे को गोद में दे सकते हैं किसी और को। तो यहाँ पे या तो फिर जो बच्चे के माता होते हैं या फिर पिता है या तो फिर वो बच्चे के गार्जियन हो, तो वो तीन ही, वो तीनों के पास सिर्फ राइट है कि वो कोई भी बच्चे को दूसरे को गोद में दे सकते हैं। साथ में जो वैलिड adoption, that means कोई भी जो एडप्ट होता है, कोई भी बच्चे को अगर adoption गोद लेना चाहता है हिंदू पुरुष या फिर महिला, तो या तो फिर उनके पास कैपेसिटी होना चाहिए उस बच्चे को गोद लेने के लिए। ऐसा नहीं कि उनके पास कैपेसिटी है नहीं, खुद अगर वो अपना जीवन नहीं चला पा रहे सही से और कोई बच्चे को वो adoption लेना चाह रहे हैं तो फिर वैसा लीगल जो है वो उन्हें नहीं वैलिड कहा जाएगा। इसलिए उनके पास कैपेसिटी भी होना चाहिए कोई भी बच्चे को adoption में लेने के लिए। साथ में जो मैंने फर्स्ट क्वेश्चन में आपको बताया कि जो फीमेल या फिर मेल हिंदू है उन्हीं के पास जो कैपेसिटी है वो भी कोई बच्चे को adoption ले सकते हैं अगर वो माइनर नहीं हो तब। और, और साथ में उन्हें साउंड माइंड होना चाहिए, अगर अनसाउंड माइंड है तो वो adoption नहीं ले सकते हैं। और साथ में अगर उनके पुरुष, हिंदू पुरुष या फिर महिला अगर मैरिड हैं तो एक दूसरे को कंसेंट लेकर ही कोई भी बच्चे को, चाइल्ड को adoption में ले सकते हैं। अगर एक्सेप्ट इसमें एक्सेप्शन यही है कि अगर कोई भी पुरुष है, हिंदू पुरुष है जिनका शादी हो चुका है और उनकी पत्नी या तो डेथ हो चुका है उनका, या तो फिर वो एक तरीके से रिनाउंस्ड करवा चुकी है वर्ल्ड के सामने, किसी तरह का संन्यास ले चुकी है, साथ में अगर वो अपने आप को दूसरे रिलीजन में कन्वर्ट करवा ली है, तब वो बिना कंसेंट, अपनी वाइफ के कंसेंट लिए ही कोई बच्चे को पुरुष, हिंदू पुरुष जो है वो ADOPTION ले सकता है। सेम चीज़ें जो है वो अप्लाई होते हैं फीमेल, हिंदू फीमेल के ऊपर। डेट मीन्स महिला भी है वो भी कोई भी बच्चे को गोद में ले सकते हैं अगर वो मैरिड हैं और उनके जो पति हैं वह फिर डेथ हो चुका है उनका, या तो फिर वो संन्यासी ले चुके हैं, या तो फिर कोई दूसरे रिलीजन में कन्वर्ट करवा लिए हैं, अपना रिलीजन ही चेंज करवा लिए हिंदू से कोई और दूसरा रिलीजन में, तो उन पत्नी जो है डेट मीन्स फीमेल हिंदू जो है वो एडप्ट ADOPTION में कोई भी चाइल्ड को ले सकती है बिना उनके कंसेंट लिए हुए ही। तो ये जो मैंने टॉपिक आज आपको कुछ इम्पोर्टेंट चीज़ें जो है, क्वेश्चन जो है वो मैंने आपको बताया, उनके बारे में डिस्कस किया। तो ये जो है सबको पता भी होनी चाहिए। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक कर देना और कोई भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में आप कमेंट करके इस टॉपिक से रिलेटेड पूछ सकते हैं। ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए study with me को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में आप वीडियो को ज़रूर शेयर करें ताकि जितने भी लोग हैं उनको ये जानकारी होना चाहिए, नॉलेज होना चाहिए। तो वीडियो को शेयर ज़रूर करें एंड study with me को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you so much for watching this video.